Okay guys, now we are going to start last exercise 11.4। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे कुछ कन्वर्जन यूनिट्स दे रखी हैं अपने को। अगर मुझे वन सेंटीमीटर से वन मिलीमीटर में कन्वर्ट करना होता है तो one centimetre equals to ten millimetre. तो अब अगर मुझे वन सेंटीमीटर स्क्वायर को मिलीमीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना है तो मैं टेन से दो बार मल्टीप्लाई करूँगा, क्योंकि देखिए सेंटीमीटर टू मिलीमीटर टेन से one time multiply, centimetre square तो टेन से टू टाइम्स मल्टीप्लाई, यानी हंड्रेड मिलीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। टेन से टू टाइम्स मल्टीप्लाई यानी टेन इंटू टेन हंड्रेड, तो ये हो जाएगा हंड्रेड मिलीमीटर स्क्वायर। अब उसी तरीके से अगर मुझे मीटर से सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है तो मैं हंड्रेड से मल्टीप्लाई करता हूँ usually, one metre equals to hundred centimetre. और अगर अब मुझे किसी को वन मीटर स्क्वायर से सेंटीमीटर स्क्वायर में कन्वर्ट करना है तो मीटर स्क्वायर हो गया यानी हंड्रेड से दो बार मल्टीप्लाई, हंड्रेड से दो बार मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा टेन थाउजेंड सेंटीमीटर स्क्वायर। और इसके अलावा एक कन्वर्जन यूनिट और दे रखी है, एक हेक्टेयर में कितना होता है, टेन थाउजेंड मीटर स्क्वायर होता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी चाहिए। वन हेक्टेयर मीन्स एक स्क्वायर शेप जो कि हंड्रेड बाय हंड्रेड मीटर की है, तो हंड्रेड बाय हंड्रेड मीटर यानी हंड्रेड इंटू हंड्रेड यानी हंड्रेड इंटू हंड्रेड यानी ten thousand metre square equals to one hectare. तो ये तो थे कुछ बेसिक कन्वर्जन। ओके, अब जंप करते हैं एग्जाम्पल्स पे। सबसे पहले एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी देखिए। A rectangular park is forty five metre long and thirty metre wide. तो rectangular park A B C D, उसके आपको डायमेंशन दे रखे हैं। A path two point five metre wide is constructed outside the park, find the area of the path. तो देखिए ये जो शेडेड पोर्शन है इसका आपको एरिया निकालना है, यानी पाथ का जो है एरिया वो आपको निकालना है। तो अब अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दो रेक्टेंगल्स दिख रहे हैं, एक तो ए बी सी डी, एक पी क्यू आर एस। तो अब एक चीज़ बताइए, अगर मैं बड़े वाले रेक्टेंगल में से ये छोटे वाले रेक्टेंगल का एरिया सब्ट्रैक्ट कर दूँ तो मेरे पास जो एरिया बचेगा वो पाथ का एरिया ही बचेगा। तो एरिया ऑफ पाथ क्या हो गया इसकी हेल्प से, ये area of path equals to area of P Q R S, यानी बड़े वाले रेक्टेंगल का area minus area of rectangle A B C D, यानी छोटे वाले रेक्टेंगल का एरिया, यानी बड़े वाले रेक्टेंगल के एरिया में से छोटा वाला रेक्टेंगल का एरिया मैं सब्ट्रैक्ट करूँगा। अब पी क्यू आर एस का एरिया कैसे निकालेंगे, उसके लिए लेंथ और ब्रेड्थ दोनों चाहिए होंगे मुझे। अंदर वाले का एरिया तो निकालना ईजी है क्योंकि अंदर वाले की लेंथ एंड ब्रेड्थ दोनों अवेलेबल है मेरे पास। पहले अंदर वाले का निकाल लेते हैं ए बी सी डी का। लेंथ है फोर्टी फाइव, ब्रेड्थ है थर्टी, तो फोर्टी फाइव इंटू थर्टी ये हो गया थर्टीन फिफ्टी। तो थर्टीन फिफ्टी मीटर स्क्वायर अंदर वाले रेक्टेंगल का एरिया। अब बाहर वाले के लिए देखिए, अगर यहाँ से लेके ये यहाँ तक फोर्टी फाइव है तो ये बाकी का बचा हुआ पोर्शन है ये, ये टू पॉइंट फाइव है और इधर टू पॉइंट फाइव है। यानी अब अगर मैं इस पूरी लेंथ को काउंट करना चाहता हूँ तो two point five right hand side add हुआ है, two point five left hand side add हुआ है। तो फोर्टी फाइव के अंदर टू पॉइंट फाइव और टू पॉइंट फाइव मैंने ऐड कर दिया तो ये बन गया फिफ्टी। तो बड़े वाले रेक्टेंगल की लेंथ हो गई फिफ्टी। अब ब्रेड देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक जो है वो 30 है। ऊपर ये जो है ये 2.5 है, नीचे ये जो है ये 2.5 है। तो ऊपर 2.5 ऐड हुआ, नीचे 2.5 ऐड हुआ, तो टोटल यहाँ से लेके यहाँ तक ये ब्रेड्थ बन गई बड़े वाले रेक्टेंगल की। तो देखिए 30 में भी मैंने 2.5 एंड 2.5 ऐड किया तो ये बन गया 35, तो ये हो गई ब्रेड्थ। इस तरह से मैंने आउटर रेक्टेंगल की लेंथ एंड ब्रेड्थ दोनों निकाल ली। अब एरिया निकालने के लिए लेंथ और ब्रेड्थ से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो लेंथ इंटू ब्रेड्थ हुआ 50 इंटू 35, तो मुझे एरिया मिला 1750। अब कुछ नहीं करना, बड़े वाले रेक्टेंगल का एरिया माइनस छोटे वाले रेक्टेंगल का एरिया इक्वल्स टू पाथ का एरिया। तो पाथ का एरिया आया 400 metre square. Okay, example number 21 देखिए, सेम कंसेप्ट है। A path 5 metre wide run along inside a square park of side 100 metre. Find the area of the path, also find the cost of cementing it at a rate of 250 per 10 meter square. तो देखिए स्टेटमेंट को थोड़ा सा ध्यान से पढ़िए। A path 5 meter wide run along inside, inside a square park of side 100 meter. तो ए बी सी डी जो है वो मेरा पार्क है जिसकी लेंथ कितनी है, 100 है। इस पार्क के अंदर मैंने पाथ बनाया है। पिछले वाले में क्या था, पार्क था, पार्क के बाहर पाथ बनाया था, यहाँ पे पार्क के अंदर पाथ बनाया है और पाथ की विड्थ कितनी है, 5। तो मुझे कॉस्ट निकालनी है इसको सीमेंट करने की पाथ को। तो सबसे पहले तो एरिया निकालना पड़ेगा पाथ का। तो एरिया क्या होगा, आउटर रेक्टेंगल का एरिया माइनस इनर रेक्टेंगल का एरिया। देखिए स्क्वायर पार्क है तो यहाँ से लेके यहाँ तक ये कंप्लीट क्या है, 100 है। ये इतना सा पोर्शन ये है 5 और ये इतना सा पोर्शन 5, तो ऊपर वाला 5 और नीचे वाला 5 मैं हटा दूँ तो ये वाला पोर्शन बचेगा मेरे पास, यानी अंदर वाले स्क्वायर की साइड निकल जाएगी इसकी हेल्प से, यानी 100 माइनस 5 माइनस 5, तो मेरे पास आएगा 90। तो अंदर वाले स्क्वायर के डायमेंशन है 90। तो अब स्क्वायर का एरिया होता है साइड स्क्वायर, तो 100 का स्क्वायर किया तो आउटर स्क्वायर का एरिया आ गया, 90 का स्क्वायर किया तो इनर स्क्वायर का एरिया आ गया। अब आउटर स्क्वायर के एरिया में से इनर स्क्वायर का एरिया सब्ट्रैक्ट कर दिया, ये शेडेड रीजन आ गया, यानी पाथ का एरिया आ गया, यानी इतना एरिया है पाथ का। अब मुझे क्या करना है, इसको सीमेंटिंग करनी है इस पाथ पे। तो इस पाथ पे सीमेंटिंग करनी है और कॉस्ट मुझे कितनी दे रखी है, टू फिफ्टी रुपीज़ पर टेन मीटर स्क्वायर। तो देखिए मैं क्या करता हूँ, एक मीटर स्क्वायर की कॉस्ट निकालता हूँ पहले। 10 मीटर स्क्वायर की कॉस्ट इतनी है, तो अब इस इक्वेशन में अगर मैं 10 डिवाइड कर दूँ बोथ साइड, तो 10 मीटर स्क्वायर तो बन जाएगा 1 मीटर स्क्वायर, 250 डिवाइड बाय 10 ये बनेगा 25, यानी 1 मीटर स्क्वायर का मुझे कॉस्ट पड़ रहा है 25 रुपीज़, यानी 1900 मीटर स्क्वायर इतना एरिया मुझे सीमेंट करना है। इसको अगर मैं 25 से मल्टीप्लाई कर दूँ, देखिए यहाँ पे 25 से मल्टीप्लाई किया हुआ है, तो इसको जब मैंने 25 से मल्टीप्लाई किया तो ये आया मेरा टोटल कॉस्ट। तो इस तरह से मैंने टोटल कॉस्ट निकाल दिया पार्ट को। ओके, एग्जाम्पल नंबर 22 देखिए, two crossing rods each of width 5 meter run at right angle through the center of rectangular park of length 70 meter and breadth 45 meter and parallel to its sides. Find the area of the roads. Also find the cost of constructing the roads at a rate of 105 per meter square. तो अब देखिए यहाँ पे ए बी सी डी एक पार्क है। इस पार्क के सेंटर में इस तरह से दो रोड्स बनी हुई हैं। रोड्स क्या हैं, एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं। तो मुझे क्या करना है, सबसे पहले तो रोड्स का एरिया निकालना है। तो रोड्स की विड्थ मुझे गिवन है फाइव मीटर। फाइव मीटर अगर रोड की विड्थ है, यानी ये जो डिस्टेंस है ये फाइव मीटर है, तो मैं कह सकता हूँ पी क्यू मेरा फाइव मीटर है। अब यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो ब्रेड्थ है मेरे रेक्टेंगुलर पार्क की, ये फोर्टी फाइव है, तो ये फोर्टी फाइव है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक ये भी फोर्टी फाइव होगी। That means I can say P S equals to forty five. तो इस तरह से मैंने P Q and P S identify कर लिया। अब दूसरा देखिए ई एच, क्योंकि रेक्टेंगुलर पाथ की विड्थ फाइव है तो ई एच फाइव होगा मेरा, और ये जो लेंथ है यहाँ से लेके यहाँ तक ये सेवेंटी है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक ये भी सेवेंटी होगा, यानी एच जी। अब एच जी बोलिए या ई एफ बोलिए, दोनों एक ही बात है, ये दोनों सेवेंटी होंगे। तो इस तरह से मैंने E H and E F ये दो चीज़ें और आइडेंटिफाई करी। तो ई एच मेरा फाइव है, ई एफ मेरा सेवेंटी है। अब देखिए के एल, यहाँ पे अगर विड्थ फाइव है तो यहाँ पे ये विड्थ भी फाइव होगी, ये विड्थ अगर फाइव है तो यहाँ पे ये विड्थ भी फाइव होगी, ये भी फाइव होगी और ये भी फाइव होगी। यानी ये जो शेप बन रही है के एल एम एन, ये एक स्क्वायर शेप है और हर एक साइड कितनी है, फाइव सेंटीमीटर की है। तो ये इन्फॉर्मेशन और आइडेंटिफाई की मैंने। अब इन इन्फॉर्मेशन का करूँगा क्या, क्या यूज़ है वो देखेंगे। जो जो इन्फॉर्मेशन आइडेंटिफाई करनी थी वो मैंने यहाँ पे लिख दी। अब मैं क्या कर रहा हूँ, एरिया निकाल रहा हूँ किसका, rectangle P Q R S का, यानी ये वाला एरिया मैं निकाल रहा हूँ। तो रेक्टेंगल का एरिया होता है length into breadth. P Q मेरी ब्रेड्थ है और पी एस मेरी लेंथ है, तो P S into P Q यानी फोर्टी फाइव इंटू फाइव करूँगा। यहाँ पे देखिए P Q and P S given है आपको। तो ये तो हो गया मेरा area P Q R S का, फोर्टी फाइव इंटू फाइव। अब मैं एरिया निकाल रहा हूँ इस वाले रेक्टेंगल का, ये जो मैं शेड कर रहा हूँ ये क्या है, E F G H. E H यहाँ पे ब्रेड्थ है और ई एफ यहाँ पे लेंथ है, यानी E F into E H यानी सेवेंटी इंटू फाइव करूँगा मैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने सेवेंटी इंटू फाइव कर दिया। अब एक चीज़ आपने ऑब्जर्व की, जब मैंने ये वाले रेक्टेंगल का एरिया निकाला तो ये वाले पोर्शन का एरिया भी मैंने निकाला, और जब मैंने पी क्यू आर एस का एरिया निकाला तब इस वाले पोर्शन का, इस वाले का ये जो पोर्शन है स्क्वायर शेप में के एल एम एन, ये स्क्वायर शेप का एरिया मैंने दो बार काउंट किया। एक बार तो जब मैंने पी क्यू आर एस निकाला तब भी ये वाला एरिया इंक्लूड हुआ, और एक बार जब मैंने ई एफ जी एच निकाला तब भी ये वाला एरिया इंक्लूड हुआ। यानी ये स्क्वायर वाला एरिया जो कि रोड का पार्ट है, इसको मैंने डबल काउंट कर लिया।
अब क्योंकि मैंने इसे डबल काउंट कर लिया तो दो बार में से मैं अगर एक बार हटा दूं या सब्ट्रैक्ट कर दूं तो मेरा काम सही हो जाएगा। तो मैं क्या करता हूं, इस स्क्वायर का यानी के एल एम एन का एरिया सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ। तो के एल एम एन का एरिया होगा फाइव इंटू फाइव, तो देखिए यहाँ पे फाइव इंटू फाइव सब्ट्रैक्ट कर दिया। तो देखिए मैं यहाँ पे कर क्या रहा हूँ, मैं यहाँ पे कर रहा हूँ area of road. Area of road क्या होगा, पी क्यू आर एस का area and E F G H का एरिया, इन दोनों का सम। और क्योंकि इसके अंदर स्क्वायर का एरिया डबल काउंट हो गया था तो एक स्क्वायर का एरिया सब्ट्रैक्ट कर दिया। तो अब ये इक्वेशन है जिससे मेरे पास रोड का टोटल एरिया आएगा। तो अब देखिए forty five into five two two five, seventy into five three fifty, five into five twenty five. तो इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो आपको मिलेगा फाइव फिफ्टी मीटर स्क्वायर, यानी इतना एरिया है मेरे रोड का जो कि पार्क के अंदर बनी हुई है। अब वन मीटर स्क्वायर का हंड्रेड एंड फाइव रुपीज़ मुझे पे करना पड़ता है कंस्ट्रक्शन के लिए, तो टोटल कॉस्ट कितनी होगी, फाइव फिफ्टी इंटू हंड्रेड and five. तो इनको जब मैं प्रोडक्ट करूँगा तो मुझे मिलेगा fifty seven thousand seven hundred fifty rupees. ये मेरी टोटल कॉस्ट आएगी इस रोड कंस्ट्रक्शन की। ओके, अब स्टार्ट करते हैं exercise 11.4। पिक करते हैं क्वेश्चन नंबर 1। देखिए, a garden 90 metre long and 75 metre broad. A path 5 meter wide is to be built outside around it. Find the area of the path. Also find the area of garden in hectare. तो देखिए सबसे पहले ए बी सी डी मेरा पार्क है, इसके डायमेंशंस मुझे दे रखे हैं। ये 90 है यहाँ से लेके यहाँ तक, 75 इसकी ब्रेड्थ है, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक ये 75 है। तो इसका एरिया निकाल लेते हैं, यानी ए बी सी डी का एरिया निकाल लेते हैं, लेंथ इंटू ब्रेड्थ, यानी 90 इंटू सेवेंटी फाइव करेंगे तो ये आएगा 6750। ये एरिया है मेरे गार्डन का। अब इस गार्डन के चारों तरफ पाथ बनाया गया, पाथ की विड्थ कितनी है 5। तो अब एक चीज़ मुझे ये बताइए, यहाँ से लेके यहाँ तक अगर ये 90 है और इधर 5 विड्थ ऐड हो गई ये 5, और इधर 5 विड्थ ऐड हो गई ये 5, तो यहाँ से लेके यहाँ तक ये टोटल ये कितनी हो गई 90 प्लस 5 प्लस 5 यानी 100, यानी आउटर वाले रेक्टेंगल की लेंथ आ गई मेरे पास 100। और सेम कंसेप्ट अपन ब्रेड्थ पे अप्लाई करेंगे। देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक ये 75 है, ऊपर 5 विड्थ का एक पाथ है और नीचे 5 विड्थ का एक पाथ है, तो ये टोटल यहाँ से लेके यहाँ तक ये कितना हो गया 75 प्लस 5 प्लस 5 यानी 85। तो बड़े वाले रेक्टेंगल की ब्रेड्थ भी आ गई मेरे पास। तो अब मैं क्या करता हूँ, बड़े वाले रेक्टेंगल का एरिया निकाल लेता हूँ। लेंथ है 100, ब्रेड्थ है 85। तो ई एफ जी एच का एरिया निकाला मैंने 100 इंटू एटी फाइव, ये हो गया 8500। तो अब इस तरह से मेरे पास छोटे वाले रेक्टेंगल का एरिया भी है, बड़े वाले रेक्टेंगल का एरिया भी है। अब एक चीज़ बताइए, अगर बड़े वाले रेक्टेंगल के एरिया में से अगर मैं छोटे वाले रेक्टेंगल का एरिया सब्ट्रैक्ट कर दूँ तो ये जो पोर्शन होगा, ये ब्लैक शेडेड पोर्शन, या फिर ऐसे कहिए कि पाथ का एरिया होगा कि नहीं होगा। तो वही चीज़ मैंने की है, 8500 में से मैंने 6750 सब्ट्रैक्ट किया तो यह है 1750 मीटर स्क्वायर। तो ये एरिया है मेरे पाथ का। अब उसके अलावा एक और चीज़ बोली है क्वेश्चन में, देखिए also find the area of the garden in hectare.
तो गार्डन का एरिया हेक्टेयर में निकालना है। तो ये है मेरे गार्डन का area six seven five zero metre square. तो अपन ने वीडियो के स्टार्टिंग में कन्वर्जन यूनिट्स में देखा था वन हेक्टेयर कितना होता है। वन हेक्टेयर होता है टेन थाउजेंड मीटर स्क्वायर। यानी अगर मुझे हेक्टेयर टू मीटर कन्वर्ट करना है तो मैं टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करूँगा। अब वन मीटर स्क्वायर कितना होता है? वन मीटर स्क्वायर निकालने के लिए मैं क्या करता हूँ, दोनों तरफ टेन थाउजेंड से डिवाइड करता हूँ। इधर टेन थाउजेंड से डिवाइड किया तो ये आ गया वन मीटर स्क्वायर। इधर टेन थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे तो ये हो जाएगा one upon ten thousand hectare. यानी वन मीटर स्क्वायर में one upon ten thousand hectare होता है। यानी अगर मुझे मीटर स्क्वायर से हेक्टेयर में कन्वर्ट करना है तो मैं वन अपॉन टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करूँगा, या फिर ऐसे बोलिए कि टेन थाउजेंड से डिवाइड करूँगा, दोनों एक ही चीज़ है। तो देखिए सिक्स सेवन फाइव ज़ीरो ये मेरा टोटल एरिया था। इसको अगर मैं टेन थाउजेंड से डिवाइड कर देता हूँ तो ये हेक्टेयर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो देखिए सिक्स सेवन फाइव ज़ीरो को इसको मैं लिख सकता हूँ six seven five zero point zero. अब टेन थाउजेंड से डिवाइड हो रहा है, decimal four places left hand side में शिफ्ट होगा। तो देखिए वन टू थ्री फोर, यहाँ पे कहीं पे डेसिमल आ जाएगा, तो ये होगा zero point six seven five hectare. यानी ये एरिया है हेक्टेयर में मेरे पार्क का। ओके, अब पिक करते हैं question number two. Question number two देखिए, a three metre wide path runs outside and around a rectangular park of length one twenty five and breadth sixty five. Find the area of the path. तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन जैसा ही है, फिगर भी एकदम वैसा ही बनेगा, तो सेम फिगर अपन यूज़ कर लेते हैं। तो रेक्टेंगुलर पार्क कौन सा है मेरा, ए बी सी डी है। उसके मुझे डायमेंशंस दे रखे हैं, तो डायमेंशंस क्या है, लेंथ तो है वन ट्वेंटी फाइव और ब्रेड्थ है सिक्सटी फाइव। तो इसका एरिया निकाल लेते हैं सबसे पहले तो। तो एरिया कितना होगा इसका, इसका एरिया होगा one twenty five into sixty five, जो कि मुझे देगा एट वन टू फाइव यूनिट आएगी मीटर स्क्वायर। ये मेरे पार्क का एरिया है। अब मुझे आउटर रेक्टेंगल का एरिया निकालना है, और आउटर रेक्टेंगल का एरिया निकालने के लिए मुझे outer length and outer breadth चाहिए होगी। वो मुझे कहाँ से मिलेगी, पाथ के विड्थ से। तो देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक ये टोटल वन ट्वेंटी फाइव है। इधर तीन मीटर का पाथ है और इधर तीन मीटर का पाथ है, तो तीन मीटर इधर ऐड होंगे, तीन मीटर इधर ऐड होंगे, टोटल सिक्स ऐड होंगे। तो वन ट्वेंटी फाइव में अगर मैं सिक्स ऐड करूँगा तो मुझे मिलेगा one thirty one. Same rule breadth पे भी अप्लाई होगा, यहाँ से लेके यहाँ तक ये सिक्सटी फाइव है, तीन मीटर का पाथ इधर है, तीन मीटर का पाथ इधर है, तो सिक्सटी फाइव में सिक्स ऐड करूँगा तो मुझे मिलेगा सेवेंटी वन। तो आउटर वाले रेक्टेंगल के डायमेंशंस हो गए one thirty one and seventy one, तो इसका एरिया हो जाएगा one thirty one into seventy one, तो ये मुझे देगा 9301 मीटर स्क्वायर। अब पाथ का एरिया निकालने के लिए मुझे कुछ नहीं करना, बड़े वाले रेक्टेंगल के एरिया में से मुझे छोटे वाले रेक्टेंगल का एरिया सब्ट्रैक्ट करना है, तो ये मुझे मिलेगा 1176 मीटर स्क्वायर। तो ये हो गया मेरा पाथ का एरिया। ठीक है, सेम टाइप के क्वेश्चन है जैसे एग्जाम्पल में थे, तो वहाँ पे एक बार डिटेल में देखिए, यहाँ पे आपको इजीली समझ में आएगा। ओके, अब देखिए question number 3। A picture is painted on cardboard 8 centimeter long and 5 centimeter wide such that there is a margin of 1.5 centimeter along each of its sides. Find the total area of margin. So let's suppose E F G H वो मेरा कार्डबोर्ड है। इस कार्डबोर्ड के बीच में मैंने एक पिक्चर बनाई, यानी ए बी सी डी जो एरिया है उसमें मैंने पिक्चर बनाई है। इस कार्डबोर्ड के डायमेंशन मुझे 8 एंड 5 दे रखे हैं, तो ये तो हो गया यहाँ से लेके यहाँ तक 5, और ये टोटल कितना हो गया, ये हो गया 8। अब इसमें मैंने मार्जिन छोड़ा है पिक्चर बनाते वक्त, 1.5 यहाँ पे छोड़ा है और 1.5 इधर छोड़ा है, 1.5 ऊपर छोड़ा है, 1.5 नीचे छोड़ा है। अब एक चीज़ बताइए, इस लेंथ में से 1.5 इधर सब्ट्रैक्ट कर दीजिए ये वाला एरिया, 1.5 इधर सब्ट्रैक्ट कर दीजिए वाला एरिया, तो 1.5 इंटू टू कितना होता है 3, यानी 3 सेंटीमीटर टोटल कम करना है, 1.5 एक तरफ से, 1.5 दूसरी तरफ से। तो 8 में से जब मैं 3 कम करूँगा तो ये 5 बचेगा, यानी इसकी लेंथ हो गई 5। एंड सेम रूल ब्रेड्थ पे भी अप्लाई होगा, 5 में से जब 3 सब्ट्रैक्ट होगा तो मुझे मिलेगा 2। तो जितने एरिया में मैंने पिक्चर बनाई है या फिर जिस रेक्टेंगुलर एरिया में मैंने पिक्चर बनाई है उसके डायमेंशन है 5 एंड 2। तो मुझे मार्जिन वाला एरिया निकालना है, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, आउटर रेक्टेंगल के एरिया में से जो कि है 8 इंटू फाइव यानी 40 सेंटीमीटर स्क्वायर, उसमें से मुझे इनर रेक्टेंगल का एरिया जो कि है 5 into two equals to 10 centimetre square, यानी आउटर रेक्टेंगल के एरिया में से इनर रेक्टेंगल का एरिया सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, यानी 40 माइनस 10 तो मुझे मिला 30 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये एरिया है मेरा टोटल मार्जिन जो मैंने छोड़ी है। क्लियर है? अब देखिए क्वेश्चन नंबर 4 देखिए। A veranda of width 2.25 meter is constructed all along outside a room which is 5.5 meter long and 4 meter wide. देखिए डायग्राम तो सब में एक जैसा ही बनना है। एक रूम है मेरा, ए बी सी डी को रूम मान लीजिए, उसके डायमेंशंस दे रखे हैं मुझे 5.5 तो ये मान लीजिए लेंथ उसकी, और ब्रेड्थ उसकी कितनी है 4 है, यहाँ से लेके यहाँ तक 4 है। उसके चारों तरफ मैंने एक वरंडा बनाया है और वरंडे का विड्थ मुझे दे रखा है 2.25। तो अब देखिए ये पोर्शन 2.25 है, 2.25 और इधर भी 2.25 है। तो देखिए 5.5 में मुझे 2.25 प्लस 2.25 ऐड करना है, तो ये हो जाएगा 4.5, यानी 5.5 प्लस 4.5 ये आपको देगा 10। तो जो मेरा आउटर रेक्टेंगल है उसकी लेंथ है मेरे पास 10। तो सेम कंसेप्ट मुझे ब्रेड्थ पे भी अप्लाई करना पड़ेगा।
ये मुझे देगा 8.5। तो आउटर रेक्टेंगल की जो ब्रेड्थ है मेरे पास वो है 8.5। तो अब मुझे वरांडे का एरिया निकालना है। आउटर रेक्टेंगल में से इनर रेक्टेंगल का एरिया सब्ट्रैक्ट कर दूंगा तो मेरा काम हो जाएगा। आउटर रेक्टेंगल का एरिया क्या है, टेन इंटू एट पॉइंट फाइव यानी eighty five metre square. Inner rectangle का एरिया क्या है, फाइव पॉइंट फाइव इंटू फोर यानी ट्वेंटी टू मीटर स्क्वायर। आउटर वाले रेक्टेंगल में से इनर वाले रेक्टेंगल का एरिया सब्ट्रैक्ट किया तो मुझे मिला सिक्सटी थ्री मीटर स्क्वायर। तो ये आ गया मेरा area of veranda, first part. Second part में मुझे बोल रहा था cost of cementing the floor of veranda at a rate of two hundred per metre square. अब मुझे सीमेंटिंग करनी है वरांडा वाले एरिया में, तो एक मीटर स्क्वायर का टू हंड्रेड रुपीज़ लगता है। तो सिक्सटी थ्री मीटर स्क्वायर का कितना लगेगा, सिक्सटी थ्री इंटू टू हंड्रेड, तो ये मुझे देगा ट्वेल्व थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़। तो ये हो गया मेरे सेकंड वाले पार्ट का आंसर। ओके, अब देखिए question number five. A path five metre wide is build along the border and inside a square garden of side thirty metre. देखिए स्क्वायर के अंदर पाथ बनाया गया है और स्क्वायर के डायमेंशन दे रखे हैं मुझे थर्टी मीटर, यानी ई एफ जी एच मेरा स्क्वायर है जिसके डायमेंशन है थर्टी मीटर। इसके अंदर पाथ बनाया गया जिसकी विड्थ कितनी है वन मीटर। जब इसके चारों तरफ पाथ बना दूंगा तो अंदर एक और स्क्वायर बन जाएगा, वो स्क्वायर है ए बी सी डी। तो ये जो मैंने ग्रीन कलर से शेड किया है ये है मेरा पाथ जो मैंने पाथ बनाया, और जब ये पाथ बन गया तो अंदर एक स्क्वायर शेप बन गई ए बी सी डी। तो मुझे फर्स्ट पार्ट में इस पाथ का एरिया फाइंड करना है। तो देखिए वही कंसेप्ट है जो हर क्वेश्चन में लगता हुआ आया है अभी तक। तो देखिए ई एच अगर थर्टी है तो यहाँ से लेके यहाँ तक ये वन है और यहाँ से लेके यहाँ तक ये वन है, तो वन मीटर ऊपर से वन मीटर नीचे से सब्ट्रैक्ट होगा, तो यहाँ पे बीच में कितना बचेगा ट्वेंटी एट मीटर। यानी इनर वाला जो स्क्वायर है उसके डायमेंशंस मुझे मिल गए ट्वेंटी एट है। तो मुझे क्या करना है, पाथ का एरिया निकालने के लिए आउटर वाले स्क्वायर में से इनर वाले स्क्वायर का एरिया सब्ट्रैक्ट कर देना है। आउटर स्क्वायर के डायमेंशन है थर्टी, तो थर्टी इंटू थर्टी स्क्वायर का एरिया साइड का स्क्वायर, तो ये हो गया नाइन हंड्रेड। अंदर वाले स्क्वायर का area twenty eight into twenty eight, तो ये हो गया सेवन एटी फोर। अब आउटर वाले स्क्वायर में से इनर वाले स्क्वायर का एरिया सब्ट्रैक्ट कर दिया तो ये आया वन वन सिक्स मीटर स्क्वायर। तो ये हो गया फर्स्ट वाला पार्ट। अब देखिए सेकंड वाला पार्ट। सेकंड वाले पार्ट के लिए मुझे बोल रहा था cost of planting grass in the remaining portion of the garden at a rate of forty per metre square. तो देखिए चारों तरफ तो पाथ बना दिया और बचे हुए पोर्शन में ग्रास लगानी है। तो पाथ को अगर हटा दिया जाए तो ये जो रेड कलर से शेड किया मैंने, ये पोर्शन बचा है जहाँ पे ग्रास लगेगी, यानी अंदर वाले स्क्वायर में ग्रास लगेगी और अंदर वाले स्क्वायर का एरिया है सेवन एट्टी फोर। देखिए मैंने यहाँ पे निकाला हुआ है। एक मीटर स्क्वायर में ग्रास लगाने की कॉस्ट है फोर्टी रुपीज़, तो इतने मीटर स्क्वायर में टोटल कॉस्टिंग कितनी आएगी, इंटू फोर्टी कर देंगे अपन, यानी सेवन एट्टी फोर इंटू फोर्टी, तो ये मुझे देगा thirty one thousand three hundred sixty rupees. तो ये हो गई मेरी total cost planting the grass.
ठीक है, तो इसी के साथ ये क्वेश्चन नंबर फाइव भी फिनिश होता है और इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। आगे वाले क्वेश्चंस आगे वाले वीडियो में पिक करेंगे इन द पार्ट टू। अभी तक के जितने भी क्वेश्चन थे वो एक ही कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड थे और एक ही टाइप के थे ऑलमोस्ट, तो इतने सारे क्वेश्चन एक ही टाइप के कर लिए, तो आई डोंट थिंक ऐसा कुछ इशू आना चाहिए। और फिर भी कहीं कुछ इशू आता है तो please let us know, we will try to help you out. Okay, see you in the next video.
Ramayoh Mentoring, make a difference. Hereby students can contact us for group and individual mentoring session. Our location is mentioned in video description. Others can contact us for online classes, online doubt clearing sessions, and for other online videos which are not publicly available on YouTube. Thank you.